नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, आज हम चंद्रकांत देवताले, जिन्होंने कक्षा नवीं छत्तीस की पाठ्य पुस्तक में कविता यमराज की दिशा लिखा है। आइए आज हम चंद्रकांत देवताले के बारे में जानेंगे। चंद्रकांत देवताले का जन्म आप यहाँ से पढ़ेंगे, इसे आपकी पाठ्य पुस्तक में दिया हुआ है। और ये भी ध्यान रखें कि आपको प्रत्येक कवि और लेखक की जीवनी को अच्छे ढंग से याद करना है। आइए शुरू करते हैं। चंद्रकांत देवताले का जन्म सन 1936 गांव जोलखेड़ा, जिला बैतूल, मध्य प्रदेश में हुआ। उच्च शिक्षा इंदौर से हुई तथा पीएचडी सागर विश्वविद्यालय सागर से। साठोत्तरी हिंदी कविता के प्रमुख हस्ताक्षर यानी जाने माने व्यक्ति देवताले जी उच्च शिक्षा में अध्यापन कार्य से संबद्ध रहे यानी जुड़े रहे। देवताले जी की प्रमुख कृतियाँ, आप कृतियों को अच्छे ढंग से याद करेंगे। ये चीज़ बेहद ध्यान रखें, आपको कृतियों के नाम अच्छे से याद होने चाहिए। और इनकी कृतियों को याद करने का सबसे अच्छा ढंग है कि इन्होंने खौफनाक, डरावने या भूतहा या कुछ बुखार, बीमारी, इनसे जुड़ी हुई कविताओं का शीर्षक दिया है। तो इसको याद करना बड़ा आसान रहेगा इस तरह से, कुछ भी डरावना सा। देखिए, हड्डियों में छिपा ज्वर, दीवारों पर खून से, लकड़बग्घा हंस रहा है, भूखंड तप रहा है, पृथ्वी की बेंच, पत्थर की बेंच, क्षमा करें, इतनी पत्थर रोशनी, उजाड़ में संग्रहालय आदि। देवताले जी अनेक पुरस्कारों से सम्मानित हुए। माखनलाल चतुर्वेदी पुरस्कार, मध्य प्रदेश शासन का शिखर सम्मान। उनकी कविताओं के अनुवाद प्राय सभी भारतीय भाषाओं में और कई विदेशी भाषाओं में भी हुए हैं। देवताले की कविता की जड़ें गांव, कस्बों और निम्न मध्य वर्ग के जीवन में हैं। उसमें मानव जीवन अपनी विविधता और विडंबना के साथ उपस्थित हुआ है। कवि में जहाँ व्यवस्था की कुरूपता यानी बुराई, गंदगी के खिलाफ गुस्सा है, वहीं मानवीय प्रेम भाव भी है। ये जो पंक्ति है ये इंपॉर्टेंट है, इस चीज़ का ध्यान रखें। और आप सभी जानते हैं, मैं पहले भी बता चुकी हूँ, हमारे कवि और लेखक जो होते हैं समाज में छिपी हुई और जो समाज में समाई हुई बुराइयाँ, कुरूपता होती हैं, उनको उजागर करते हैं ताकि हम पाठक उस तरह की बुराइयों के प्रति जागरूक हो, उसे जड़ से ख़त्म करें। वो अपनी बात सीधे और मारक ढंग से कहते हैं। कविता की भाषा में अत्यंत पारदर्शिता और एक विरल संगीतात्मकता दिखाई देती है। वीडियो के अगले भाग में हम कविता के बारे में पढ़ेंगे व कविता की व्याख्या देखेंगे। आप अगला वीडियो भी अवश्य देखें। धन्यवाद।